वेलकम बैक फ्रेंड तो नए साल 2021 की सभी को ढेरों शुभकामनाएं और इस साल के सबसे पहले वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बिहार बोर्ड की परीक्षा तिथि को लेकर इस समय बहुत सारी यहाँ पर अटकलें चल रही हैं, खासकर जब से कल यानी कि 31 दिसंबर 2020 को जब से सीबीएसई बोर्ड ने परीक्षा तिथि 4 मई से निर्धारित की है, तब से बिहार बोर्ड के छात्रों को परीक्षा तिथि को लेकर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मन में डाउट्स बन चुकी है कि क्या बिहार बोर्ड की भी परीक्षा तिथि में बदलाव किया जाएगा या फिर निर्धारित की गई तिथि पर ही परीक्षा होगी। तो बहुत सारी बातें चल रही है फ्रेंड्स, लेकिन आज आपके लिए स्पेशल वीडियो लाया हूं। आज सब कुछ बताऊंगा आपको कि क्या बिहार बोर्ड का प्लान है यहाँ पर सिलेबस को लेकर और परीक्षा तिथि को लेकर। बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vidya Vihar competition classes में। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको इस तरह की अपडेट समय समय पर मिलते रहे। वेलकम बैक फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोग को बता दें कि बिहार बोर्ड की जो मीटिंग हुई है यानी कि 30 दिसंबर 2020 को एक अहम फैसला लिया गया है, जिसके तहत बिहार बोर्ड की जो तिथि निर्धारित है यानी कि जो मैं बिहार इंटरमीडिएट परीक्षा जो 1 फरवरी से होने वाली है तो वो फरवरी में ही होगी। साथ ही 17 फरवरी से मैट्रिक की परीक्षा जो होने वाली है वो भी निर्धारित समय 17 फरवरी से ही होगी। इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया जाने वाला है और यह अब पूरी तरह से फिक्स है। खास बात यह है स्टूडेंट्स की बिहार बोर्ड का यह मानना है कि सही समय पर परीक्षा लेना होगा, ताकि यहाँ पर सही समय पर परीक्षा लेने से विद्यार्थियों को आगे उनके फ्यूचर्स पर कोई असर नहीं पड़ेगा। साथ ही जब से सीबीएसई बोर्ड ने 4 मई को परीक्षा तिथि निर्धारित की है और साथ ही विद्यार्थियों को ये लग रहा है कि उन्हें कुछ ज़्यादा समय दिया गया है परीक्षा की तैयारियों को लेकर, लेकिन बिहार बोर्ड का यह मानना है कि ऑनलाइन क्लासेस और साथ ही घर में रहकर बच्चे अपनी पढ़ाई किए हैं, इसलिए यहाँ पर सिलेबस में तो कोई कटौती की यहाँ पर बात नहीं कही गई है। साथ ही बिहार बोर्ड यह मानता है कि सिलेबस में कटौती होनी चाहिए थी, लेकिन यह नहीं हुआ है, इसलिए बिहार बोर्ड ने यहाँ पर नई पैटर्न लागू की है। यानी कि जो बोर्ड परीक्षा 2021 में होने जा रहा है उसमें एक नया ही पैटर्न लागू होगा और वो है आपके डबल क्वेश्चंस का पैटर्न। यानी कि फ्रेंड्स, आपको हर विषय में जो 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न की बात है वहाँ पर अब आपको 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिए जाएंगे। यानी हर प्रश्न के आपके दो विकल्प होंगे, आप 100 में से 50 प्रश्न हल कर सकते हैं। साथ ही सब्जेक्टिव प्रश्नों में भी आपके लिए ऐसा ही होगा, हर आपको दो प्रश्नों में से एक प्रश्न का जवाब देना है।
यानी कि अगर आपके सब्जेक्टिव में आठ प्रश्न का जवाब देना है तो वहाँ आपके सोलह प्रश्न होंगे। आप सोलह में से किसी भी आठ का जवाब दे सकते हैं। इसी तरह अगर आपके ऑब्जेक्टिव में 50 जवाब देने हैं तो ऑब्जेक्टिव में आपके 100 प्रश्न होंगे। इनमें से आपको 50 क्वेश्चंस सॉल्व करना है, 100 क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो सबसे बड़ी बात है कि बहुत सारे यहाँ पर चैनल्स और बहुत सारी यहाँ पर जो है यूट्यूब चैनल्स वालों का ये कहना है कि बिहार बोर्ड ने छात्रों को कोई रियायत नहीं दी है और ना ही उन्होंने अपने सिलेबस का पैटर्न जारी किया है। लेकिन सच्चाई यह है स्टूडेंट्स कि बिहार बोर्ड ने अपने स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर पहले ही यह पैटर्न लागू कर दिया है और बहुत जल्द ही इसकी नई पुस्तक आपको परीक्षा पैटर्न का जो सिलेबस है और ये नया पैटर्न, इस पर जो मॉडल पुस्तक है वो आपको दो, चार या पाँच जनवरी तक मार्केट में उपलब्ध कर दी जाएगी। साथ ही बिहार बोर्ड अपने वेबसाइट पर भी इसकी कॉपी डाल देगा ताकि स्टूडेंट्स वहां से इसे डाउनलोड करके पूरी तरह समझ सकेंगे कि किस तरह से परीक्षा पैटर्न होगी। और इसलिए सभी विद्यार्थियों को यहाँ घबराने की ज़रूरत नहीं है। बहुत जल्द ही बिहार बोर्ड यहाँ पर आपको परीक्षा पैटर्न की जानकारी दे रही है और इसके लिए मॉडल प्रश्न भी वेबसाइट पर डाला जाएगा, जिससे आप पूरी तरह समझ लेंगे और इसे समझने के लिए आपके पास पर्याप्त समय भी होगा। इसलिए आप सभी स्टूडेंट्स को घबराने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल परीक्षा की तैयारी करें और आपके लिए बिल्कुल अच्छा पैटर्न होगा, बिल्कुल अच्छा परीक्षा आप दे सकेंगे। तो इसलिए यहाँ पर किसी भी तरह के बहकावे में ना आए और किसी की भी फिजूल बातों में दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है। बिहार बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए बिहार बोर्ड एकदम सोच रही है और पूरी तरह से यहाँ पर ध्यान दिया जा रहा है। परीक्षा की तैयारियां भी लगभग पूरी हो चुकी है और बहुत जल्द ही यहाँ पर आप लोगों के लिए एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। अब सवाल है कि विद्यार्थियों को इस पर किसी भी तरह की अटकलों पर विचार करना नहीं चाहिए और अपनी तैयारी में दिल से लग जाना चाहिए। तो कुछ ही दिन बाकी है, आप सभी को नववर्ष की शुभकामनाओं के साथ आगामी बोर्ड परीक्षा की ढेरों शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं कि जल्द ही नया प्रश्न पत्र का मॉडल पेपर आप तक पहुंच जाएगा और आप इसे प्राप्त करके अच्छी तरह से परीक्षा की तैयारी करेंगे। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। Vidya Vihar competition classes channel पर इस तरह की वीडियो लगातार आती रहेंगी। आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और साथ ही शेयर भी करें ताकि हर ज़रूरतमंद तक ये खबर पहुंच सके। मिलते हैं एक और नए न्यूज़ के साथ, नए साल की शुभकामनाओं के साथ। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।